हर दुख से छुटकारा पाना चाहते हो तो, और परिवार को धन दौलत से परिपूर्ण देखना चाहते हो तो छोटा सा काम करो। आज हम आपको निश्चित काम सफल करने वाला दिव्य उपाय बता रहे हैं। श्रद्धापूर्वक करने से अवश्य फल मिलेगा। मेरे पूर्वजों ने कोई पाप किया हो, मेरे परिवार से कोई भूल हो गई हो, मुझसे कोई गलती हुई हो, मेरे बच्चों से कोई गलती हुई हो, जो दुख इन सभी वजह से अगर हमें और हमारे परिवार को झेलना पड़ रहा है तो इसके लिए हम आपको एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं। यह उपाय को श्रद्धापूर्वक करना है। किसी भी अमावस्या के तीसरे दिन 100 ग्राम खड़ा साबुत नमक बाजार में से लाकर घर में बेडरूम के अलावा किसी अन्य साफ सुथरी जगह पर यह नमक को रख देना है। फिर बाद में यह प्रयोग आपके कुल देवी के मंदिर में करना है। जब भी आप कुल देवी के मंदिर में जाओ तब यह नमक साथ में ले जाना है। अब कुल देवी के मंदिर में बाहर के भाग में दक्षिण पश्चिम के बीच नैऋत्य कोण में जाकर एक बर्तन में पानी भरकर इसमें जो नमक घर से लाए हैं वो नमक को डाल देना है और कुल देवी के दर्शन करने चले जाना है। दर्शन करते समय आपको हृदय से प्रार्थना करके बोलना है कि मेरे जन्म जन्मांतर के दुख मिट जाए, पूर्वजों को जो भी श्राप मिला हो वो दूर हो जाए और हमें भी जो श्राप मिला हो वो दूर हो जाए, किसी ने किया कराया हो वो दूर हो जाए और हमारे परिवार में और आने वाली अगली पीढ़ी को भी सभी दुख दरिद्रता मिट जाए और आपकी जो भी कुछ करने की शुभ भावना हो वो व्यक्त करनी है और वर्तमान में चल रहा आपका जो भी प्रॉब्लम है वो प्रार्थना करके कुल देवी को कहना है। जैसे जैसे नमक गलता जाएगा वैसे वैसे आपके सभी जन्म जन्मांतर के दोष मिट जाएंगे। अब वापस जहां बर्तन में नमक रखा था इस कोने पर जाकर नमक जब पूरा गल गया हो तब वो नमक वाला पानी जमीन पर छोड़ देना है और उस जमीन पर कपूर जला देना है।
अगर आप होटल, धर्मशाला वगैरह में ठहरे हुए हो तो वहाँ स्नान करके फिर मंदिर में दर्शन कर लेना है। अगर स्नान करने की सुविधा नहीं है तो हाथ पैर धोकर थोड़ा जल से छिड़काव करके दर्शन कर लेना है। अगर आपको कुल देवी का पता नहीं है तो यह प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए, परंतु कुल देवी को प्रार्थना करनी चाहिए कि जल्द से जल्द आपको कुल देवी की जानकारी मिले। अगर आपके कुलदेव हो तो वहाँ भी आप यह प्रयोग कर सकते हो। अस्तु, जय अम्बे।